आप कितना भी प्रेस करिए, जो अच्छे अच्छे संत हैं वो तो एक बार बोल दिए कि हमारा फ़ोटो नहीं लेना है।
जैसे स्वामी राम सुखदास जी का।
राम सुखदास जी थे, स्वामी शंकरानंद सरस्वती थे। आप स्वतंत्र रहेंगे, कुटिया बना करके अथवा मिल गई जैसा भी है व्यवस्था मिल गई, अलग रहेंगे तो आप अपने अनुकूल कितने घंटा मुझे बैठना है, कितने घंटा जागना है, कब उठना है, ये सारी क्रियाएं जो है आपके अनुसार होंगी। आश्रम ये नहीं हो सकती। और जिन संतों ने, बड़े बड़े संतों ने परमात्मा की प्राप्ति की है, वो लगभग प्रायः मठ मंदिरों में रहकर प्राप्त नहीं किया है, वो कुटियों में, जंगलों में रह करके भजन किए हैं और उन्होंने ही प्राप्त किया है। ऐसा कहीं भी शास्त्र में नहीं लिखा है कि हम घर त्याग करके ही भजन करें तो परमात्मा की प्राप्ति होगी, ऐसा कहीं भी नहीं है। हम दोनों तरफ रह करके परमात्मा की प्राप्ति कर सकते हैं, पर इतना है कि घर में रहने पर बहुत सारी समस्याएं आती हैं, उनको बहुत झेलना पड़ता है। बिल्कुल यथार्थ है, सत्य है। और बहुत से ऋषि मुनियों को भी दर्शन दिए हैं, स्वामी गौ गो तुलसीदास जी महाराज को भी दर्शन दिया है भूत ने। और एक बहुत अच्छा स्तोत्र है, नारायण कवच है। नारायण नारायण कवच को भी संतों द्वारा उसको पढ़ करके, समझ करके जो लोग जान अगर पढ़े हैं तो उसके द्वारा भी बहुत अच्छा निवारण हो जाता है। फिर कोई भूत प्रेत नहीं आता, सब भाग जाते हैं।
नमस्कार दोस्तों, जनता की आवाज़ में आप सभी का स्वागत है। मैं कन्हैया शर्मा। आज मैं आपको ऐसे संतों के दर्शन करवा रहा हूं जो बिल्कुल भी जंगल में हैं और चेहरा नहीं दिखाएंगे वीडियो में। पहले उन्होंने मना कर दिया था कल ही, लेकिन फिर भी मैं उनसे आग्रह किया, तब उन्होंने कहा ठीक है एक बार आना। उनका जो होता है रूटीन के हैं उसको जो अपनी भक्ति में हम बाधा ना बने ऐसा समय दिया जो उनका फ्री समय हो सके। तो उन्होंने समय दिया, तो हम अभी चल रहे हैं उनके यहाँ पर और उनके दर्शन करवाएंगे। कोशिश करूँगा कि उनसे जो सत्संग मिले या जो उन, उनका जीवन का अनुभव होगा, उन्होंने जीवन में क्या पाया भक्ति लाइन में और उन्होंने भजन में किस प्रकार पाया। लेकिन लोगों का कहना है वो एकांत में रहते हैं, कहीं मधुकरी करने नहीं जाते हैं, कहीं किसी से कोई मिलते नहीं है, कभी किसी से फ़ोन नहीं रखते हैं, लाइट नहीं, बिल्कुल भी एकांत में रहने वाले संत हैं। और वो भी कहा कोई नहीं, आप आए आपको सत्संग देंगे, लेकिन उन्होंने फोटो कैमरे के लिए मना किया। लेकिन मैंने उनसे निवेदन किया कि आपका चेहरा नहीं दिखेगा तो महाराज जी का चेहरा नहीं दिखेगा। हो सकता है किस प्रकार महाराज जी का चेहरा नहीं दिखेगा, वो वहाँ चलते हैं, साथियों, महाराज जी के पास चल के महाराज जी के जीवन का अनुभव जानते हैं और भक्ति मार्ग को लेकर उनका क्या कहना है और उनका सत्संग किस प्रकार के लगे मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि आपने आश्रमों में बड़े बड़े महाराजों की कथावाचकों की सत्संग सुनी है, लेकिन त्यागी तपस्वी संतों की सत्संग सुनने के बाद आपका क्या भाव होता है मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि मेरी कोशिश ऐसे ही व्यर्थ तो नहीं जा रही है कहीं। मैं आपको एक ही लेकर अपने विचार मुझे बताना। अब महाराज जी के पास चलते हैं और उनकी सत्संग शुरू करते हैं। महाराज जी, जैसे कि इस जंगल में मैंने आज सुना है कि यहाँ पर कोई संतों की रात को कीर्तन की आवाज़ें सुनाई देती है या सत्संग की आवाज़ें सुनाई देती है, क्या ये सत्य है क्या?
ये सत्य हो सकता है, जिनको सुनाई दिया है वही बता सकते हैं।
हम्म,
हमारा जहाँ तक अनुभव है, हम अभी इतने वर्षों से रहे यहाँ, तीन साढ़े तीन वर्ष से, तो अभी आज तक मुझे ऐसा कुछ सुनाई नहीं दिया है।
हम्म।
ठीक है, जो यथार्थ और सत्य है वो मैं बता रहा हूँ।
आपका अनुभव हुआ वो?
हमारा अनुभव जो है, मुझे ऐसी कोई घटना हमारे साथ नहीं घटी है, और अन्य लोगों के साथ यदि घटी है वो बता रहे हैं तो उनके उनके ऊपर है। और अब यहाँ के विषय में नागा जी को तो आप जानते हैं, नागा जी की कथा भी लगभग जानते हैं। उस
महाराज जी, जैसे कि आप ही जैसे को, कौन सी संप्रदाय से आते हैं महाराज जी?
हम हैं रामानंदी रामानंद संप्रदाय के, और चार चार हैं इसमें, निम्बार्काचार्य, रामानुजाचार्य जी, रामानुजाचार्य जी और वल्लभाचार्य जी।
हम्म, हम्म।
इन चारों में रामानुजाचार्य जी के परंपरा में हम लोग आते हैं, तो ये रामानंदी संत वैष्णव संत कहे जाते हैं।
अच्छा। और आपने दीक्षा बच बाल्यावस्था में ली या गृहस्थी का जीवन पाल?
बाल्य बाल्यावस्था में शादी उदी के, मतलब शादी का तो कोई सवाल ही नहीं, कोई प्रश्न ही नहीं है।
हम्म।
बाल्यावस्था में दीक्षा हुई है, उसके बाद फिर आश्रम में रहते रहते, पढ़ते अध्ययन करते हुए, फिर भजन साधना करते हुए, फिर ऐसे जंगलों में अपने रहते हैं।
महाराज जी, जैसे कि मैं देखता हूँ आज के लोग है ना महलों में रहते हैं, आश्रमों में रहते हैं, लेकिन आपने आश्रमों को छोड़ के जंगल में ये कुटिया बनाई है, कारण क्या रहा जंगल में रहने का?
देखिए, आश्रम बने हुए हैं, ठीक है, आश्रम में महात्मा रहते हैं, लेकिन आपके अंदर की जो जिज्ञासा है, आपको जो पाना है, जो प्राप्त करना है, उस वस्तु को आश्रम में रह करके आप नहीं प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आश्रम एक सामूहिक व्यवस्था है। उस सामूहिक व्यवस्था में वहाँ की जैसी व्यवस्था बना दी गई, उसमें आपको उस नियम से, उस दिनचर्या से आपको रहना है, ठीक है। तो इसलिए वहाँ आपकी साधन भजन जो है आपकी इच्छा के अनुसार नहीं हो सकती है। आप स्वतंत्र रहेंगे, कुटिया बना करके अथवा मिल गई जैसा भी है व्यवस्था मिल गई, अलग रहेंगे, तो आप अपने अनुकूल कितने घंटा मुझे बैठना है, कितने घंटा जागना है, कब उठना है, ये सारी क्रियाएं जो है आपके अनुसार होंगी, आश्रम ये नहीं हो सकती। और जिन संतों ने, बड़े बड़े संतों ने परमात्मा की प्राप्ति की है, वो लगभग प्रायः मठ मंदिरों में रहकर प्राप्त नहीं किया है, वो कुटियों में, जंगलों में रह कर के भजन किए हैं और उन्होंने ही प्राप्त किया है। और आज अभी वर्तमान में आप देख भी रहे हैं, अगर घूम रहे हैं, संतों के दर्शन कर रहे हैं, तो आप देख भी रहे हैं कि जो संत अलग ही रह रहे हैं उनकी स्थिति कुछ और है, और जो मठ मंदिरों में रह रहे हैं वो भी संत हैं, वो भी महात्मा हैं, हम किसी की निंदा नहीं करते हैं, परंतु जो लक्ष्य के लिए, प्राप्ति के लिए आप निकले हुए घर से, वो प्राप्त नहीं कर सकते हैं आप। और
जैसे कि महाराज जी ने कहा और रियल में सत्य भी है। महाराज जी, जैसे कि इस जंगल में मैंने ये देखा हूँ कि सुना है कि तीन चार संत और भी रहते हैं जो भजन आनंदी है और जो भजन में लीन रहते हैं, तब त्यागी भी है, तपस्वी भी है।
पर यह है कि अब उनकी क्या स्थिति है, कैसे भजन साधना कर रहे हैं, वो अंदर का विषय है। वो तो उनके पास स्वयं जा कर के आपको स्वयं उनसे मिलना पड़ेगा, तो फिर क्या कैसे बताते हैं ये।
और महाराज जी, जैसे कि मैं अभी देख पा रहा हूँ और ये समझ पा रहा हूँ अपनी मानसिकता अनुसार, जैसे आज की आपकी उम्र चालीस से पचास की होगी,
पैंतालीस।
पैंतालीस मध्य है। महाराज जी, जैसे कि आज आपके पास कम कम से कम तीस से पैंतीस साल का संत संप्रदाय में जुड़ने के बाद या सन्यासी लेने के बाद ये आपका जीवन रहा है, तो जैसे कि मैं दीक्षा लेना चाहता हूँ या मेरे भाई माता बहना कोई दीक्षा लेना चाहते हैं, अनुभव जानना चाहता हूँ भक्ति लाइन में सन्यासी बनने के बाद आपका जीवन का क्या अनुभव रहा?
नहीं, जैसे आप संत संतों के साथ में रहेंगे, संत महात्मा बनना चाहते हैं अथवा भक्ति करना चाहते हैं, तो संतों के पास जाएंगे तो संतों से ही वो मिलेगा, ठीक है, और संतों के द्वारा ही प्राप्त होगा और संतों के बीच में माहौल में रह करके उस स्थिति का प्राप्त कर सकते हैं और घर में भी प्राप्त कर सकते हैं। घर में क्या है ना, बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं, तो वहाँ पर संभव है कि आपको विघ्न आ जाएगा और उस स्थिति तक जहाँ तक आपको पहुँचना है नहीं पहुँच सकते हैं। अथवा पर इतना अपने में शक्ति हो, सामर्थ्य हो कि हम घर की व्यवस्था भी देख सके और अपनी साधना भी कर सके। दोनों बात होती है, ऐसी बात नहीं है। बहुत बड़े बड़े लोग भक्त हुए हैं, राजा महाराजा लोग सब भक्त हुए हैं, तो वो करते हैं, परंतु आज ऐसी स्थिति नहीं। इसलिए जो है भक्तों के, वो संतों के सानिध्य में रह करके ही यदि आप साधना भजन करना चाहते हैं तो उस स्थिति तक आप पहुंच सकते हैं जो आपको प्राप्त करना है।
तो ज़रूरी नहीं है कि घर त्यागना है सन्यासी बनना।
नहीं, ऐसा कहीं भी शास्त्र में नहीं लिखा है कि हम घर त्याग करके ही भजन करें तो परमात्मा की प्राप्ति होगी, ऐसा कहीं भी नहीं है। हम दोनों तरफ रह करके परमात्मा की प्राप्ति कर सकते हैं, पर इतना है कि घर में रहने पर बहुत सारी समस्याएं आती हैं, उनको बहुत झेलना पड़ता है, अपनी मानसिकता को बनाना पड़ता है, दोनों तरफ बैलेंस बना करके साधन भजन करना पड़ता है, तो वहाँ भी संभव है, असंभव नहीं है, संभव है वहाँ भी। और उधर से यदि छोड़ना चाहते हैं, विरक्त होना चाहते हैं, घर में मतलब नहीं रहना चाहते हैं, तो संतों के सानिध्य में रह करके आप भजन ध्यान करेंगे तो संभव है कि उससे अधिक इधर आपको शीघ्र ही अनुभव होगा होगा और परमात्मा की प्राप्ति हो सकती है।
महाराज जी, जैसे कि आपको कभी ऐसा जीवन में कभी ऐसा भगवान के दर्शन या ठाकुर जी के दर्शन, राम जी के दर्शन या कभी अनुभव ऐसा हुआ?
ऐसा तो अभी हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि ये सब बहुत सूक्ष्म विषय है और अनुभव होते होते बहुत समय लग जाता है। और कुछ संत महात्माओं के पूर्व जन्म के प्रारब्ध प्रारब्ध होते हैं कि उनको जो है पहले ही शुरू में ही अनुभव हो जाते हैं, दर्शन हो जाते हैं। पर ये एक जन्म की तपस्या नहीं होती, अनेकों जन्मों की तपस्या होती है। गीतम भगवान ने कहा अनेक जन्म से तत्व याद पराम गतिम। तो ये अनेक अनेकों जन्म की तपस्या होती है। उसमें क्या है कि किसी को प्रारंभ में ही अनुभव हो जाता है, किसी को बीच की अवस्था में होती है, किसी को शरीर छोड़ते छोड़ते होती है। उदाहरण के लिए हम आपको कह सकते हैं, जैसे ध्रुव जी का नाम सुना होगा। ध्रुव जी छः वर्ष के थे, छः वर्ष में ही उनको भगवान की प्राप्ति हुई है। तो ध्रुव जी ने पूछा है कि भगवान आप मुझे छः वर्ष में ही आपने इतनी जल्दी क्यों दर्शन दिया? कितने लोग ऋषि मुनि तपस्या करते करते शरीर छोड़ देते हैं और उनको आप दर्शन नहीं देते हैं। तो भगवान ने, ध्रुव जी ने पूर्व जन्म के जन्म में जितनी तपस्या की थी, भगवान ने पूरा चित्र जो है उनको दिखा दिए थे कि आपने इस गुफा में इतनी तपस्या किया, यहाँ शेर खा गया आपको, यहाँ बर्फ में आप गल गए, यहाँ ऐसे हुआ ऐसे हुआ। सात आठ जन्मों की उन्होंने पूर्व जन्म के सब भगवान दिखा दिए। बोले ध्रुव ये इस जन्म की तपस्या का फल नहीं है, आपने अनेक जन्मों में पहले तपस्या किया, उसका फल यहाँ पर आके मिला है आपको। ये है साधन भजन का मार्ग जो है बहुत गूढ़ होता है और बहुत सूक्ष्म विषय है।
जैसे कि जैसे अभी आपने बात की ध्रुव की, तो तो जैसे गजराज ने को भी जल्दी भगवान आ गए थे एक दो पुकार से भी, तो उन्होंने फिर उसी प्रकार किया है
ना गजराज का और गजराज और वो उनको जो वरा नहीं जो युद्ध हुआ था, तो उसमें जो है इनकी पूर्व जन्म की बहुत बड़ी कथा है।
ध्रुव का? हाँ, हाँ, हाँ,
पूर्व जन्म में बहुत बड़ी तपस्या किया है और कई जन्मों किया है दोनों ने, तभी वहाँ पर दोनों का संयोग हुआ।
हाँ,
फिर दोनों का उद्धार भगवान ने किया है उसी समय उस ग्रह का क्या बोलते हैं उसको, मगर को और ये गजराज को।
उसी क्षण। हम्म, गजराज।
इस बहुत लंबी कथा है दोनों की।
जैसे कि महाराज जी ने कहा है, और महाराज जी जैसे एक छोटी सी हमारे राजस्थान, हरियाणा और गुजरात की तरफ, अब तो दिल्ली बॉम्बे में बढ़ गया, लेकिन लोगों का कुछ माताओं का घरों में क्या होता है कि अगर कोई घटना घटती है तो उनका लगता है, या कोई ऐसे परछाइयाँ दिखती है जिसको बोलते हैं ऊपरी हवा, को भूत प्रेत या तंत्र बाधा, क्या सत्य में क्या ये होती है? होती है तो ये क्यों होती है और इसका निवारण क्या है?
नहीं, ये भूत प्रेत और जो ये कभी कभी जो होते हैं, जो दिखाई देते हैं अथवा अनुभव होता है, ये सत्य है। ये भूत प्रेत झूठे नहीं हैं, बिल्कुल यथार्थ है, सत्य है। और बहुत से ऋषि मुनियों को भी दर्शन दिए हैं, स्वामी गौ गो तुलसीदास जी महाराज को भी दर्शन दिया है भूत ने, और उस भूत के द्वारा ही राम जी का उनको दर्शन दर्शन हुआ, प्राप्ति हुई है।
राम जी का दर्शन हुआ,
तो ये सत्य यथार्थ नहीं है कि भूत प्रेत नहीं है, हैं। पर इसमें क्या होता है, अब किसके ऊपर कैसे कब अनुभव होते हैं अथवा दिखाई देते हैं, ये तो उनके मतलब दोनों के संस्कार जब टकराते हैं, दोनों के संस्कार टकराते हैं तभी वो सामने दिखाई देते हैं अथवा कुछ हानि पहुंचाते हैं, ऐसा होता है। प्रायः सबको नहीं होता है, ये किसी किसी को होता है।
जैसे किसी इसका कोई निवारण, इसकी कोई काट होती है क्या?
इसका निवारण यही है कि जिस समय वो अगर देखते हैं अथवा उनको डर जैसा लगता है, डर अनुभव होता है, देखते हैं, उसमें यही है कि भगवान का ही नाम ले नाम लेना चाहिए, भगवान का स्मरण करना चाहिए। हनुमान चालीसा है अथवा पढ़े लिखे हैं तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं, गीता का पाठ कर सकते हैं, अठारहवें अध्याय का। तो इनके द्वारा जो है बहुत जल्दी ही निवारण होगा, कभी कोई भी विघ्न बाधा नहीं आएगा। और एक बहुत अच्छा स्तोत्र है, नारायण कवच है। नारायण नारायण कवच को भी संतों द्वारा उसको पढ़ करके समझ करके जो लोग जान अगर पढ़े हैं तो उसके द्वारा भी बहुत अच्छा निवारण हो जाता है। फिर कोई भूत प्रेत नहीं आता, सब भाग जाते हैं।
महाराज जी जैसे अभी आपने
और सबसे सबसे उत्तम ये है कि भगवान की स्मरण करें, भगवान की चिंतन करें, श्री सीताराम जी का, श्री राधे श्याम जी का, जो भी मतलब अपने इष्ट हैं जिनको आप जानते हैं या गुरु दीक्षा लिए हैं, तो उनका आप स्मरण करेंगे, चिंतन करेंगे तो उससे भी शीघ्र ही निवारण हो जाएगा।
इष्ट महाराज जी जैसे अभी आपने स्तोत्र की बात करी थी, तो क्या इसके ऊपर थोड़ा सा हमें बता सकते हैं इस स्तोत्र नारायण?
स्तोत्र जितने भी स्तोत्र हैं, राम जी का है और राधे श्याम जी का और शंकर जी का है, दुर्गा जी का, हनुमान जी का, जितने भी स्तोत्र हैं, स्तोत्र में कुछ नहीं, केवल उनकी स्तुति एक प्रार्थना की गई है, उनसे प्रार्थना किया गया है सभी स्तोत्रों में। तो उनका जो है एक पाठ करने का नियम होता है, शुद्धि अशुद्धि का देख करके, स्नान करके, शुद्ध होकर, पवित्र हो करके, शुद्ध आसन पर बैठ करके सुबह शाम उनका पाठ करने से प्रायः नियम बना ले कुछ स्तोत्रों का अगर समय है तो उनका पाठ करने से कोई विघ्न बाधा आता ही नहीं है।
मेन आपने जो बताया नारायण स्तोत्र का पाठ अगर हम आज माताओं को दें या बताएं तो सही रहेगा।
इस विषय में मुझे भी सही जानकारी नहीं है, क्योंकि ये नारायण कवच जो है थोड़ा इसमें शुद्धि अशुद्धि का अधिक महत्व है, इसलिए इस विषय में हम नहीं कह सकते। बड़े अन्य जो अनुभवी संत हैं उनसे भी इसका परामर्श परामर्श आप ले सकते हैं, कैसा उचित है या अनुचित है।
महाराज महाराज जी, जैसे मैं अभी आज से ब्रजभूमि में हूँ और चौरासी कोस की यात्रा में हूँ, तो मैं आपसे थोड़ा मार्गदर्शन चाहता हूँ कि चौरासी कोस में अगर बहुत सारे संत हैं, लेकिन आपकी नज़रों में अगर हमें कहीं संतों के पास जाने का मांगेंगे, आपसे निवेदन करेंगे, तो हमें आप कौन से संतों के पास जाने के लिए थोड़ा। जैसे कि महाराज जी ने अपने जीवन के बारे में बताया, कोशिश की, लेकिन महाराज जी ने इस वीडियो में मैं चेहरा इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि महाराज जी ने मना किया है। महाराज जी, अब एक छोटी सी लास्ट में एक सवाल नहीं है, आपसे बात कर रहा हूँ कि जैसे कि आपने मुझे चेहरा दिखाने से, नाम पता बताने से मना किया, तो कुछ लोग कहेंगे कारण क्या था मना किया, तो मैं वो जानना चाहूँगा थोड़ा सा।
ये देखिए, संतों के जो है ना, ये अपना निजी निर्णय होता है और निजी अनुभव होता है। इस विषय में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। आप कितना भी प्रेस करिए, जो अच्छे अच्छे संत हैं वो तो एक बार बोल दिए कि हमारा फ़ोटो नहीं लेना है।
जैसे स्वामी राम सुखदास जी का।
राम सुखदास जी थे, स्वामी शंकरानंद सरस्वती थे, उनके पूर्व में हो चुके हैं, वहीं ऋषिकेश में वो रहते थे, उसी लक्ष्मण राम झूला के आगे ही उसी तरफ़ रहते थे।
हम्म, जैसे आगे।
उन्होंने एक ऐसे ही जैसे आप आए हैं ऐसे ही लोग गए वहाँ पर, और उन्होंने बोला महाराज ये आपका फ़ोटो लेंगे हम और प्रचार करेंगे, ऐसा है वैसा है। उन्होंने बोल दिया फ़ोटो नहीं लेना है, आप ऐसे बात करो, और उन्होंने माना नहीं, फ़ोटो लिया, फ़ोटो लिया, उसका कैमरा या जो भी रहा हो, मोबाइल उस समय तो शायद नहीं था और कुछ रहा होगा, उसमें फ़ोटो आया नहीं है, आया नहीं है, उसकी कुछ हानि भी हो गई है। तो ये संतों का निजी अनुभव और निजा निजी निर्णय होता है। इस विषय में आप कभी भी किसी को अधिक प्रेस नहीं करेंगे, वो उनके अनुसार ही आप करेंगे तो आपको लाभ रहेगा।
मैं अधिक प्रेस हाँ, जैसे कि महाराज जी के आज्ञा के अनुसार मैंने इसीलिए आपको चेहरा नहीं दिखाया हुआ है, क्योंकि ये गुप्त संत हैं और बीच में कहीं पर भी आते नहीं हैं, ना किसी से अपना एड्रेस बताते हैं, भजनों में लीन होते हैं। ये भी चाहते हैं कि हम भजनों में इनकी बाधा ना बढ़े, लेकिन मैंने ज़्यादा आग्रह किया और आप सभी के कोशिश की थी संतों की सत्संग के लिए, तब मैं आप सभी की आज्ञा के अनुसार, आपकी सभी की मांग के अनुसार जंगलों में त्यागी तपस्वी संतों की तलाश में हूँ। फिर मिलते हैं नए संत महात्मा के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं।
ढूंढते ढूंढते कदम खड्डे कैसे आ गए थे। पूरा नियम है।
हाँ नहीं
आप हमारा नहीं, अपना नियम तो आप बता दिए, ना नाम ना चेहरा, कुछ भी नहीं, दोनों नहीं दिखना है,
दो दोनों नहीं दिखने दूंगा। हाँ, पक्का वादा करूंगा, दोनों आपको नहीं दिखेगा।
कुछ नहीं। आप ऐसे आप जो सुनना है सुनो आप।
अब नहीं आपका चेहरा नहीं दिखेगा, आपने कह दिया चेहरा नहीं दिखेगा।
हम्म? तो सब
महाराज जी आपको मैं वचन दे रहा हूँ, संतों को मैं वचन दिया हुआ खाली नहीं भेजूंगा, चेहरा नहीं दिखाऊंगा, वचन देता हूँ, ये मैं वचन दे रहा हूँ आपको।
हम्म? हम्म।